सो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे Umesh tech support YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर amazon ऐप के अंदर से आपने कोई भी प्रोडक्ट ऑर्डर किया था और अभी आप उसका जो delivery date है उसको अगर आप चेंज करना चाहते हो तो कैसे चेंज कर सकते हो, ये आज के इस video में बताने वाला हूं। और फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपके प्रोडक्ट की delivery date change हो जाती है तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सबसे पहले हम यहाँ पर amazon ऐप ओपन करते हैं। जैसे मैंने amazon ऐप ओपन कर लिया, उसके बाद यहाँ पर आपको तीन लाइन देखने के लिए मिलती है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप तीन लाइन के ऊपर क्लिक करते हो और उसके बाद फिर अब आपको यहाँ पे स्क्रॉल करके सबसे लास्ट में आना है और यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलता है कस्टमर सर्विस, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हो उसके बाद यहाँ पे चैट विथ अस के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे आप क्लिक करते हो उसके बाद यहाँ पर गेटिंग हेल्प लिख के आएगा, आपको थोड़ी देर वेट करना होता है। फिर आपको यहाँ पर मैसेज अगर लिखने का पहले ऑप्शन नहीं मिलता तो यहाँ पर अगर इस तरीके से ऑप्शन आते हो तो उनमें से कोई एक सिलेक्ट करना होगा। फिर आपको यहाँ पर इस तरीके से लिखने का ऑप्शन मिल जाएगा। फिर आपको यहाँ पर लिखना होगा कॉल मी, ठीक है। यहाँ पर आपको इस तरीके से लिख करके इसको भेज देना होगा। तो यहाँ पर जैसे आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर मैंने कॉल में लिख दिया है और उसके बाद यहाँ पर मैं साइन के ऊपर क्लिक करता हूँ तो जैसे ये मैसेज जाता है उसके बाद यहाँ पर अभी हमसे लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा कि किस भाषा में आप बात करना चाहते हो, तो यहाँ पर मैं हिंदी सेलेक्ट कर लेता हूँ। और उसके बाद फिर आप यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है, कि मैं जो नंबर मेरा है वो एंटर करता हूँ। यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा ये नंबर। और अगर आप इसमें नंबर चेंज करना चाहो तो अगर किसी दूसरे नंबर पर कॉल चाहिए है तो आप यहाँ पर कोई दूसरा नंबर अपना डाल सकते हो। उसके बाद यहाँ पर कॉल मी नाउ के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपकी रिक्वेस्ट चली जाएगी कॉल की। अभी मैंने इसको कैंसिल कर दिया है, नहीं तो अभी यहाँ पर वीडियो के बीच में कॉल आ जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इसको कैंसिल कर दिया। इस तरीके से आप जो है कि रिक्वेस्ट डालोगे, जैसे ही आपके पास कॉल आता है कुछ देर बाद आपके पास कॉल आएगा, अगर नहीं आता तो आप दोबारा से इसी तरीके से रिक्वेस्ट डालना और फिर आपके पास कॉल आ जाएगी amazon वालों की तरफ से। और फिर आपको यहाँ पर जो है कि उनसे बोल देना है कि मेरे को इस प्रोडक्ट की अपने delivery date change करना है। और वैसे तो चेंज हो जाएगी, वो बोलेंगे कि ठीक है चेंज हो जाएगा, लेकिन अगर वो मना करते हैं, बोलते हैं सिस्टम काम नहीं करे, कोई और बहाना मारते हैं, ठीक है, और ऐसे में आपका जो कि नहीं चेंज होता है। उसके बाद जब आपके पास डिलीवरी बॉय का फ़ोन आएगा, जब वो लेकर के आएगा आपका प्रोडक्ट, तो आपको उसको बोल देना है कि ये जो कि उसको बाद में लाने के लिए उसको बोलना है। और जो आपने डिलीवरी एड्रेस दिया था उस पर आपको उससे बोलना है कि मैं अभी उस पर नहीं हूँ जो मैंने डिलीवरी एड्रेस दिया है और अभी मैं कहीं बाहर हूँ और मेरे को आने में टाइम लगेगा। जिस दिन आप उस प्रोडक्ट का डिलीवरी चाहिए है उस दिन आप डेट बता दीजिए कि मैं उस दिन वहाँ पर उस एड्रेस पर आऊँगा, तब ये मैं प्रोडक्ट ले लूँगा, उस दिन लेके आ जाना। तो फिर वो डिलीवरी बॉय उसी दिन आपको वो प्रोडक्ट लेकर के आ जाएगा आपके एड्रेस पे। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ comment करके जरूर बताना। और फ्रेंड्स, इसके अलावा अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो।